कभी कभी हमें खुद ही कुछ मजीदार बनाना चाहेगे देखो और सीखो अगर आपकी बच्चे है और आपको कहीं बाहर भी जाना है तो उनकी मस्तिक अब खयाल हमें रखना चाहेगे और अपनी शांती के लिए भी ये ज़रूरी है ये अच्छा लग रहा है अब देखो ये आइडिया हमें कहां ले जाता है बस थोड़ी से शांती से काम लेना है और बच्चों के लिए बहुत मजीदार चीज़ बन जाएगी हाँ ये लगभग तयार है बच्चों मस्तिकरने के लिए तयार हो जाओ कोई गेस करेगा कि ये क्या है ऐसा लग रहा है कि ये सिर्फ रेथ है लेकिन बच्चों के लिए ये बहुत जबर्दस चीज़ है यहाँ पर बहुत अंधेरा है थकी हुई लग रही हो स्वीटार लेट जाओ बस बहार बेर्स नहों आराम दायक मुझे यहां कर अच्छा लग रहा है क्या लेली सो गई है बच्चे वेकेशन पर बहुत थक जाते हैं और मैं खुद भी थक गई हूँ आखो को थोड़ा आराम दे देते हैं हाँ ये क्या हो रहा है ये इट मॉन्स्टर है उसकी जाइन प्लॉस देखो उसे पता भी है क्या हम अंदर है मॉम उठो मैं अभी ही सोई थी अगर आप मुझे नहीं बचाओगी तो कौन बचाएगा ओ नहीं ये चला कौन रहा है लिली क्या हुआ है जाइन प्लॉस वाला एक मॉन्स्टर है वो बहार खड़ा है इस लाइट से देखो मुझे अंधेरा पसंद नहीं है ये बहतर है ना हाँ ये क्या ये बबबन तुमारे चेरे से मुझे डर लग गया ये बहुत ही तेज है पर मैं ये ठीक कर सकती हूँ एक खाली मिल्फ काटन ले इसके अंदर लाइट लगाए तिका दे ताकि ये हिले नहीं इस ते लाइट थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी बढ़िया है ना अब अंधेरा नहीं है अब मुझे काफी बहतर लग रहा है इस टेंट पे अब कोई मॉन्स्टर नहीं आएगा यहाँ पर तुम बहुत कर्मी है पानी कितना अच्छा लग रहा है हाँ हेई स्वीटी चलो पानी में चले मैं जा रही हूँ चल दी आना वाँ वो बीच पर बहुत चंदर दिखती है किपनी ठंडी हवा है माँ रुको कुछ ज़्यादा ही ठंडा है तुम सच में अंदर जाना चाहती हूँ मुझे रुको क्यों? क्यों? इस पर जाना बहतर है चलो चलते हैं मैं जा रही हूँ उसे वो बहुत पसंद आएगा वाँ कितना रलाक्सिंग है रुको मैं संस्क्रीन लगाना तो बूल गई बहुत बुरा हुआ पर अब मैं बहुत दोरा चुकी हूँ हे मॉमी हाँ मॉमी, मेरी स्किन जल रही है और तर दोरा है आरे नहीं, बुरा हुआ तमी तो सन बर्न हो गया है बहुत जल रहा होगा मैं भी मदद करती हूँ लो, अब दूप तुम्हें और तंग नहीं करेगी काफी बहतर है मेरे पास तम्हारे लिए एक और आइडिया है चलो, इस तरफ आओ यहाँ पर राफ्ट रखो बढ़िया अब हमें एक और पीस चाहिए मतलब टेंट इसे यहाँ पर बान देंगे थाकि यह पानी में न जाए इसे कस्ट कर बान देंगे अब चलो, टेस्ट ब्राइब पर चले आराम से ओ, मैं तो इस पर माहर हूँ हाई माम ओ, तम वहाँ बहुत अच्छी लग रही हो हानी और बिल्कुल भी रेड नहीं हुई कश मैं भी आपको ऐसा कह पाती आज भी हम पाकिंग करेंगे सबसे पहले लंच मैं अपनी फेवरेट फ्लेवर जाम रख लेती हूँ बढ़िया मैं और अच्छी से पाकिंग करूँगी यह रही मेरी बो और मेरा हैमर अच्छा आडिया है चलो गेम शिरू करें आप लगाएंगे नहीं यह बिल्कुल अच्छा आडिया नहीं है यह मुझे दो इसका बहुत नुकसान हो सकता है पर मैं जानते हूँ इसका करड़ा क्या है पहले माचस निकाल देंगे अब लेंगे चॉकलेट और प्रजन स्टिक्स इसे बोल में टिप करेंगे यमी लग रही है ना अब इसे वापस बॉक्स में डाल देंगे यह बात में बहुत अच्छी लगेंगी ओ स्वीट हाट मैं ज़र थोड़ा पढ़नू हेई इसमें और क्या है क्या ये मेरी मैच्चेज है उमीदाई इसी में हो चलो विने जला आई हेहा रुको क्या ये चॉकलेट है वोव अरे ये तो मैच्चेज से बहुत बहुत बहुतर है इसका स्वाच जबरदस्त है मुझे पसंद आया मेरी ट्रेक काम कर गई मैं सबसे अची मॉम हूँ और कहीं आग नहीं लगी मुझे बहुत गर्मी लग रही है मुझे कुछ पीना है बिल्कुल हानी और ये सोडा मेरा फेवरिट है एक और है तुम्हें बहुत ही प्यास लगी है शुक्रिया मैं अपना हाइड्रेशन स्टेशन लेकर आई हूँ अगे तुम्हारा है हानी शांती मिली मुझे बात्रूम ढोड़ना होगा अभी अरे यार या करू मैंने कुछ बना सकती हूँ पहले हमें थोड़ी तयारी करनी होगी फिया काफे बढ़िया है इसके उबर प्लास्टिक लाइनिंग लगेगी और अब ये तयार है मैं भी तयार हूँ या जितना टाइम चाहिए उतना लो स्वीडी मैं यही हूँ आज का दिन पिक्निक के लिए बहुत अच्छा है ये जगा कितनी बढ़िया है ना हाँ यही रुपना चाहिए फर उसे रखो ये जगा ठीक रहेगी इसे यहां बिछा दें और मैं हमारे फेवरेट स्नाच लाई हूँ चलो इने खोले इतने अच्छे एट्मासफेर में मैं अपनी सबसे फेवरेट नॉवल पढ़ूँगी मैंने इसे यही छोड़ा था क्या मैं वहाँ जाकर खेल लूँ बढ़िया फिर मिलते हैं मुझे देखो यहाँ यहाँ पर बहुत जगा है शाददार अब उने थोड़ा आराम करना है हे मामी अभी नहीं हाने बस एक मिनट दो जो भी हो रास पर हमें नंगे फेर चला चाहिए हाँ यह मैंने किस पर पेर रख दिया अरे वाँ मॉम मेरे पेर के रीचे कुछ लग गया है देखो मैंने रुको के रिसास लो मैं यहाँ बड़ी हूँ मैं समझ गई शुक्र है मैं अपनी फर्स टेट के डिलाई हूँ और इससे कुछ नहीं होगा तो चलो अब सारा काम सिरेंज ही करेगी हम इसे सक्षन से निकाल लेंगे कितने अच्छे से काम किया ना अब हम स्प्लेंटर को हटा सकती है तो में यह चाहिए तो नहीं वाउ बहुत बहुत बहुतर लग रहा है अब मैं जाकर खेलूँगी पर पहले अपने शूस पहल लो अब समझी हाँ मैं इने पहनी लेती हूँ मुझे सबक मिल गया है बस में से स्बांद लू अरे यार इतनी भूख मुझे कभी नहीं लगी यह इतने सारे बक्स क्यों है एक ने मुझे काट लिया बहुत जोर से चुबा अब खुजली हो रहे है यह कैसे हो सकता है अब ठीक लगेगा अहाँ शांती मिली हाँ हाँ मैंने तमारा फ्रेवरेट तोके सांड्विच बनाया बढ़ रिया थेंक्स याँम और डिजर्ट और मेठा चाहिए याँम कितना क्रांची है अब मैं पेट भगा जूस चाहिए अरी यार तमारी दाथ मैं टूटब्रश लाई थी इससे क्या हो गया तो हमें घर जाने तक कर इंतजार करना होगा खेर या फिर तुम ये इस्तिमाल कर सकती हो क्यूट है ना बस इसके ओपर टूटब्रश लगानी है और अब ये पैयार है बेखो तिम ट्राइ करो चलो इस पर बाइट करो समझ गई मैं ट्राइ कर लेती हूँ हम् ये काम कर रहा है आपको कैसा लगा टादा ये पक्वास मच्छड़ मुझे भी काट लिया अब खुजली हो रही है ये सब ठीक कर देगा मेरा टूट ब्रश क्या बक्वास है क्या पता काम कर जाए क्या आपके अगले आउट्डोर एडवेंचर में ये हाक सापकी काम आएंगे हमें बताएं और ऐसे ही काम की वीडियोस के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें